सो गाइस इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं significant figures. Significant figures क्या होता है ये समझने वाले हैं। देखो गाइस, इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है हमारे एग्जाम में आता है और बहुत बार देखा है कि बहुत जो प्रोपोर्शन ज्यादा होता है, ज्यादा होता है, जो बच्चे ये क्या करते हैं, गलत करते हैं। तो इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं, रूल्स बताने वाले हैं, जिसको प्लीज फोकस, पूरा फोकस लगा लो, किसी कोने में बैठ जाओ और समझ लो, कुछ मार्क्स आपके फिक्स हो जाएंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं हम significant figures. सबसे पहले गाइस मैं आप सभी को बताऊंगा कि significant figures होता क्या है, इसके रूल्स क्या होते हैं और इससे रिलेटेड रूल्स से रिलेटेड भी क्वेश्चन एग्जाम में आता है। हमें एक डिजिट दिया रहेगा और डिजिट में पूछा जाएगा कि बताओ इसके अंदर टोटल significant figures कितने हैं, टोटल significant डिजिट कितना है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। और गाइज अगर आप नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड इंस्टाग्राम को भी अपने प्रदीप सर को फॉलो करके सपोर्ट दिखा सकते हो, क्योंकि मैं ट्राई कर रहा हूं आपका नंबर बढ़े और आप ट्राई करो कि आपके प्रदीप सर का नंबर बढ़े, क्योंकि आज दुनिया ना क्वालिटी से ज्यादा ना क्वांटिटी देखती है। तो मैं तो क्वालिटी प्रोवाइड कर रहा हूं, क्वांटिटी आप मेरा देखो, फटाफट फटाफट नंबर बढ़ा दो। इंस्टाग्राम को फटाफट जाके फॉलो करो, Pradeep Giri 334, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। तो भाई चलो स्टार्ट करते हैं significant figures. सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि significant figures होता क्या है। देखो, सर्टन नंबर और अनसर्टन नंबर को मिला के जो फिगर बनता है उसको बोलते हैं significant फिगर। नहीं समझा सर, ठीक है। दूसरा, एब्सोल्यूट नंबर मिला के एंड अप्रॉक्स नंबर मिला के जो फिगर बनता है उसको बोलते हैं significant फिगर। नहीं समझा सर, ठीक है। चलो एग्जाम्पल <laughs> ये हम ले लेते हैं एक लेंथ, मतलब कुछ भी एक्स वाई जेड जिसका हमें मेजर करना है, तो ये ऐसा है और हमने एक स्केल यूज किया जिसको मेजर करने के लिए। जैसे स्केल का यूज किया हमने क्या देखा कि इसका जो लेंथ है वो 5 और 6 के बीच में आ रहा है, 5 और 6 के बीच में आ रहा है। और कहां आ रहा है, 5 और 6 के बीच में। ऐसा है कि ऐसा मैं ऐसा ड्रॉ करता हूं जिससे आपको समझेगा। 5 और 6, 5 और 6 के बीच में नंबर ऑफ नंबर है, मतलब 1 2 3 4 5 6, ऐसा मैं समझा रहा हूं। और जो हमारा लाइन आ रहा है ना वो ऐसा बीच में आ रहा है, ऐसा बीच में, ऐसा बीच में आ रहा है। अब कंफ्यूजन ये है कि अगर वो जस्ट 3 पे रहता, वो जस्ट 3 पे रहता, वो ऐसे यहां रहता, मान लो यहां रहता, तो हम क्या लिखते 5.3, बट ये यहां नहीं है, ये ऐसे बीच में ऐसा। अब कंफ्यूज है यार, क्या करे क्या करे, तो टीचर हमें बोलती कि जिसके एकदम नजदीक है वो लिख दो, तो हम जनरली क्या लिख देते हैं 5.4 लिख देते हैं। बट गाइस इसके अंदर ये 5 फिक्स है, मतलब 5 सर्टन है, और ये, ये जो 4 है वो अनसर्टन है, क्योंकि ये करेक्ट नहीं है। हाँ, जस्ट हमें नहीं पता इसलिए हमने क्या ले लिया है कि उसके आगे वाला नंबर ले लिया, या तो बहुत लोग पीछे वाला नंबर ले लेते हैं, या कोई 5.3 ले लेगा या कोई 5.4, पर ये करेक्ट है नहीं, ये एरर है। ये सर्टन नंबर है और ये क्या अनसर्टन नंबर है, और सर्टन अनसर्टन को मिला के जो फिगर बनता है वो मेरे लिए क्या होता है significant फिगर। क्लियर? और एक चीज और बताता हूं, इसी के साथ ये जो हमारा 5 है, ये जो हमारा 5 है, ये हमारा क्या है एब्सोल्यूट नंबर है, फिक्स है ये, और ये जो 4 है ये अप्रॉक्स नंबर है।
ये परफेक्ट नहीं है, या मैंने अप्रॉक्स नंबर लिया हुआ है, तो ये एब्सोल्यूट और अप्रॉक्स दोनों को लेके हमारा जो फिगर बनता है वो फिगर होता है हमारा significant फिगर। तो मेरे ख्याल से क्लियर, क्लियर हो गया ना significant फिगर क्या। और कुछ भाई होमवर्क भी देने वाला हूं जो मुझे कमेंट में लिख के जरूर बताना, मैं देखना चाहता हूं कितने बच्चे होमवर्क का करेक्ट आंसर देते हैं। चलो, और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना भाई फटाफट फटाफट, इस डिजिट की तरह मेरा भी डिजिट बढ़ा दो फटाफट। तो भाई कुछ रूल्स है, जो रूल्स अगर आपको समझ में आ गया तो significant figures के जितने, जितने भी डिजिट दिए रहेंगे आप काउंट करके बता दोगे कि इसके अंदर टोटल significant डिजिट कितना है। तो चलो अब पहला, पहला rule, all non zero digits are significant figure. जितने भी नॉन जीरो, नॉन जीरो मतलब उसके अंदर जीरो नहीं है, सब नंबर्स हैं, तो जितने भी नंबर्स दिए हुए वो सभी क्या होते हैं, significant डिजिट होते हैं। तो मान लो इसके अंदर कितने नॉन जीरो नंबर है, 1 2 3 4। डेसिमल को मत देखो, बस नंबर देखो 1 2 3 4। तो टोटल significant डिजिट कितने हैं, 4। इसके अंदर देखो कितना है, 3। तो टोटल significant डिजिट कितना हो गया, 1 2 3। तो एक और मैं दे देता हूं आपको होमवर्क। देखो ये डेसिमल, डेसिमल पे टेंशन मत लो, हमने क्या लिखा है, जितने भी नॉन जीरो होंगे, नॉन जीरो मतलब जीरो वाला नहीं, जीरो, जीरो के लिए रूल अलग अलग है जो अभी हम आगे देखने वाले। तो जितने भी non digit, non zero digit number है वो सभी के सभी क्या होते हैं, significant फिगर। तो मैं एक और आपको होमवर्क दे देता हूं जिसका मुझे कमेंट बॉक्स में लिखना है कि बताओ इसके अंदर टोटल significant डिजिट कितना है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो भाई सेकंड, अब सेकंड की बात करूंगा, all zeros, all zeros between non zero digits are significant figure. ध्यान से सुनना, ऑल जीरोस मतलब सभी zeros, between non zero digit मतलब ऐसे बनाता हूं, all zeros, all zeros between non zero digit, okay, are significant figure. मतलब नॉन जीरो के बीच में रहने वाला जीरो भी हमारे लिए क्या होता है, significant होता है। नॉन जीरो के बीच में रहने वाला जीरो भी मेरे लिए क्या होता है, significant फिगर होता है। जैसे यहां कुछ एग्जांपल दिया हुआ और एक होमवर्क मैं आपको दूंगा। ये देखो 6 और 8, इसके बीच में जितने भी जीरो दिए हुए हैं वो भी हमारे लिए significant डिजिट है। तो इसलिए टोटल significant डिजिट कितने हो गया, 1 2 3 4 5 6, कितने हो गए, 6 हो गए। ओके, तो अगर नॉन जीरो के बीच में जीरो है तो उसको भी काउंट करना है। किसके लिए काउंट करना है, significant डिजिट के लिए काउंट करना है। अब एक होमवर्क मैं आप सभी को दे दूंगा, तो मुझे बताओ इसके अंदर टोटल कितने significant डिजिट है, काउंट करके फटाफट फटाफट कमेंट बॉक्स में लिख दो। अब चलते थर्ड क्वेश्चन की, थर्ड रूल की तरफ। ऑल जीरोस, ध्यान से सुनना, ऑल जीरोस, जीरो की बात हो रही है, to the right of, to the right of last of non zero digits are not significant. ध्यान से सुनना, ध्यान से, बहुत बहुत सारे बच्चे इसको लेके कंफ्यूज होते हैं।
क्या बोला हुआ है, जितने भी जीरो हैं, बट कहां जीरो की बात हो रही है, right of last non zero digit. Okay, ये नॉन जीरो डिजिट्स है, ये नॉन जीरो डिजिट्स है, नॉन जीरो डिजिट्स के राइट हैंड साइड पे, राइट हैंड साइड पे एकदम लास्ट में अगर कोई भी जीरो है तो वो significant काउंट नहीं करना है, वो significant काउंट नहीं करना है। ध्यान से सुना, जीरो के रूल्स आ चुके हैं, जीरो के रूल्स आ चुके हैं। नॉन, ये जीरो काउंट होगा, ये जीरो काउंट होगा, ये वाला जीरो काउंट होगा, ये वाला जीरो इसलिए काउंट होगा क्योंकि ये नॉन जीरो के बीच में है, इसलिए ये जीरो काउंट होने वाला है। पर नॉन जीरो के लास्ट में राइट हैंड साइड में, राइट हैंड साइड में अगर कोई भी जीरो है तो उसको significant काउंट नहीं करते, इसीलिए हमारे पास टोटल significant डिजिट कितने आ जाएंगे, ये लास्ट वाला हमें काउंट नहीं करना है, वन टू थ्री फोर, कितने आ जाएंगे टोटल, फोर आ जाएगा, कितना, फोर, समझ में आया? और एक होमवर्क मैं देता हूं, तो बताओ इसके अंदर टोटल significant डिजिट कितना हुआ है, नॉन जीरो के राइट हैंड साइड में लास्ट में जितने भी जीरो होंगे, बट इसके अंदर देखना इसके अंदर कहीं डेसिमल नहीं दिख रहा है, डेसिमल के लिए रूल अलग हो जाता है, तो इसके अंदर कहीं डेसिमल नहीं दिख रहा है, बस इतना याद रखना है, डेसिमल इसके अंदर नहीं दिखना चाहिए कि डेसिमल के लिए रूल हम आगे देखने वाले हैं। तो नॉन जीरो के लास्ट साइड में, नॉन जीरो के लास्ट साइड में अगर कोई भी जीरो है तो मेरे लिए क्या होता है, वो हमारे लिए significant डिजिट्स नहीं होता है। अब चलते हैं फोर्थ रूल जो हमारा है, ध्यान से सुनना। ऑल जीरो, सभी zero to the right of a decimal, decimal के राइट हैंड साइड में, ध्यान से सुनना, all zero to the right of decimal, अब डेसिमल की बात चल रही है, डेसिमल के राइट हैंड साइड में, right of a decimal point to the left of non zero, non zero के यहां नंबर दिया हुआ है, यहां नंबर दिया थ्री वन, तो इसके लेफ्ट हैंड साइड में left of non zero digits are, ध्यान से सुनना, are are not significant digit, यहां लिखा नहीं है पूरा, मैं लिख देता हूं। ओके, तो ध्यान से सुनना क्या लिखा हुआ है, डेसिमल के राइट हैंड साइड में एंड नॉन जीरो के लेफ्ट हैंड साइड में, डेसिमल के राइट हैंड साइड में और नॉन जीरो के लेफ्ट हैंड साइड में अगर जो भी जीरो होगा वो मेरे लिए significant नहीं है, तो इसीलिए इसके अंदर टोटल कितना है, सिक्स एट जीरो। अब बोलोगे, अब आप मुझे फटाक से फटाक से बोलोगे सर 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 आपने बोला टोटल तीन तो सर ये भी तो है, नहीं मैंने क्या बोला, रूल क्या है इसके लिए नीचे दिया हुआ है, इस ये वाले के लिए नीचे रूल दिया हुआ है। मैंने क्या बोला, डेसिमल के राइट हैंड साइड में एंड नॉन जीरो के लेफ्ट हैंड साइड में, तो यहां के जीरो की बात हो रही है, यहां के जीरो की बात नहीं हो रही, नॉन जीरो के लेफ्ट हैंड साइड की बात हो रही है, नॉन जीरो के राइट हैंड साइड की बात नहीं हो रही है। ओके, नॉन जीरो के राइट हैंड साइड की बात नहीं हो रही, नॉन जीरो के लेफ्ट हैंड साइड की बात हो रही है। तो एक बार और ध्यान से देखो क्या लिखा हुआ है। ओके, जीरो के राइट हैंड साइड एंड नॉन जीरो के, नॉन जीरो के लेफ्ट हैंड साइड में जो भी जीरो होगा वो significant नहीं होगा। इसीलिए यहाँ टोटल significant कितना हो गया, सिक्स एट जीरो, मतलब टोटल थ्री। अब बोलोगे सर ये भी जीरो है, तो मैंने फिर से बोला, मैंने ये नहीं बोला कि नॉन जीरो के राइट हैंड साइड, हमने क्या बोला, नॉन जीरो के left hand side, non zero के left hand side and decimal के राइट हैंड साइड के जितने जीरो होंगे वो significant नहीं होंगे। तो चलो अभी आगे लास्ट रूल जिसमें आपका ये कंफ्यूजन खत्म हो जाएगा। क्या लिखा हुआ ध्यान से सुनो, all zeros, all zero to the, to the right of a decimal, okay, decimal के राइट हैंड साइड में ध्यान से सुनना, all zero to the right of a decimal point and to the right of non zero digit, okay, ध्यान दो, डेसिमल के राइट हैंड साइड में, डेसिमल के भी राइट हैंड साइड में और नंबर के भी राइट हैंड साइड में जो भी, जो भी जीरो होगा वो मेरे लिए क्या होगा, significant फिगर होगा। इसीलिए हमारे यहाँ टोटल significant फिगर कितने हो गए, वन टू थ्री फोर फाइव। अगर यही अगर यहां होता तो, ये होता तो, तो ये वाला नहीं रहेगा, क्योंकि ये left hand side non zero के लेफ्ट हैंड साइड में, डेसिमल के राइट हैंड साइड में, तो ये जीरो काउंट नहीं होगा। इसके अंदर कितने काउंट होंगे, वन टू थ्री फोर फाइव। और यही गाइस अगर मैं अपनी सभी का कॉम्बिनेशन कर दूं, अगर मैं यहां ऐसा लिख दूं तो भाई ये वाला जीरो, ये वाला देखो, ये लास्ट वाला जीरो, ये लास्ट वाला जीरो जिसके अंदर डेसिमल नहीं दिया हुआ है, तो ये भी जीरो काउंट नहीं होगा। बस significant फिगर कितना हो जाएगा, टू फोर फाइव, क्योंकि इसके अंदर कोई डेसिमल नहीं दिया हुआ है। बट अगर वही ऐसा हो जाए तो, वही ऐसा हो जाए तो डेसिमल दिया हुआ है और ये हो जाए टू फोर फाइव और जीरो जीरो जीरो, तो डेसिमल के राइट हैंड साइड में, नॉन जीरो के राइट हैंड साइड में ये जीरो को काउंट करते हैं, इसलिए one two three four five six ये हो जाएगा significant फिगर। बट अगर फिर से बता रहा हूं, अगर यहां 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 जीरो है और नंबर ऐसा दिया हुआ है तो ये वाला जीरो काउंट नहीं होगा, इसके बाद वाला काउंट होगा। क्लियर? तो ये हो गया हमारे टोटल रूल्स किसके लिए, जीरो के लिए भी, मतलब significant फिगर के लिए कंप्लीट रूल मैंने बता दिया। हाँ, एक होमवर्क देके जाता हूँ दोनों के लिए जो मैंने दिया नहीं, यहाँ ध्यान दो। तो इसके लिए मैं देके जाता हूँ ऐसा, बताना कितने significant डिजिट्स है, और इसके अंदर फिफ्थ का मैं ये देके जाता हूँ, बताना टोटल कितने significant डिजिट्स है। सो भाई पूरी की पूरी ए टू जेड चीजें मैंने इसके अंदर बता दी, और मेरे ख्याल से अगर आपने ध्यान दिया होगा तो आपको क्लियर हो गया होगा। और गाइस जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब करके अपना सपोर्ट एंड प्यार दिखाए, और इंस्टाग्राम पे अपने प्रदीप को, प्रदीप सर को फॉलो करें, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा। जय हिंद दोस्तों।